हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Rk technology में। और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अपने एंड्रॉयड फ़ोन में हम hindi typing कैसे कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही काम की चीज़ है। यदि आप मोबाइल चलाते हैं तो आपको किसी को मैसेज करना होता है या कभी फॉर्म फिलअप करना होता है या कहीं पे ब्राउजिंग सर्विंग करना होता है, तो उस टाइम आपको hindi typing की आवश्यकता पड़ती है। तो hindi typing कैसे करेंगे वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। उसके लिए आपको क्या करना होगा, हमारे चैनल पे ये नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना होगा और पास में जो ये बेल आइकन दिख रहा है उस पर प्रेस करके और ऑल पे सिलेक्ट कर लेना होगा। इस तरह आपको जो भी नोटिफिकेशन आने वाली वीडियो की होगी वो आपको टाइम पे मिलती रहेगी, जिससे आपको हेल्प हो पाएगी। तो दोस्तों वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे आपको एक प्रूफ दिखा देते हैं कि कैसे हम hindi typing करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे इंग्लिश में हमारा कीबोर्ड है वो शो हो रहा है। यहाँ पर जैसे हम लिखते हैं आप कैसे हैं, ठीक, आप कैसे हैं लिखे, तो यहाँ पे देख सकते हैं इंग्लिश में टाइपिंग हुआ। अब इसी सेम कीबोर्ड से हम हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है एक कैप अ का, यहाँ पे आप क्लिक जैसे करेंगे अब वही चीज़ जो आपने इसी कीबोर्ड से जो पहले टाइप किया है वो आप हिंदी में टाइप करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे आप कैसे हैं, तो जैसे हम आप कैसे लिखेंगे यहाँ पे देख सकते हैं सेम वही कंटेंट जो है हम हिंदी में लिख पा रहे हैं सेम कीबोर्ड से। तो ये कैसे होगा दोस्तों, ये आप इस वीडियो में देखेंगे। तो इसको देखने के लिए आप इसको बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक देखते रहें ताकि आपको अच्छे से मालूम हो पाए और सभी सेटिंग को आप इजीली कर पाएँ, ताकि आपको आने वाले टाइम में कोई प्रॉब्लम ना हो और आप इजीली हिंदी में टाइपिंग कहीं भी कर।
इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर जो है उसको ओपन करेंगे। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा Google Indic keyboard. Google Indic keyboard जैसे लिख कर आप सर्च करेंगे, देख सकते हैं गूगल इंडिक कीबोर्ड का आ गया है आइकॉन। इस पर क्लिक करने के बाद से आपको जो आपका कीबोर्ड है वो आ जाएगा। यहाँ पे आपको आइकॉन देख लीजिए, यही वाला आपको डाउनलोड करना है। इस पर सिंपली हम इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद से कुछ टाइम लेगा और आपका ये जो कीबोर्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों इसमें आप हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग, जैसे हमने आपको प्रूफ के रूप में दिखाया, दोनों कर सकेंगे बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों ये हमारा कीबोर्ड जो है इंस्टॉलिंग हो रहा है और ये इंस्टॉल हो गया है। ठीक, अब इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद से इसमें कुछ सेटिंग करना होगा। यहाँ सेलेक्ट इनपुट मेथड जो है इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जितने भी कीबोर्ड आपके पास होंगे, आपके मोबाइल में अवेलेबल होंगे, वो सारे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। यहाँ पे हम बीच वाला जो है इंग्लिश इंडिक कीबोर्ड जो हम अभी डाउनलोड किए हैं उस पर यहाँ पे हम टिक लगा के इसको ओके करेंगे। तो दोस्तों इसको हम यहाँ पे ऑप्शन को जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप सेट परमिशंस जो है उसको करेंगे। यहाँ पे कुछ परमिशन है जो लिया, इसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद से नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर फिर से आप सेट ऑल हो जाएगा। उसके बाद से स्टार्ट गेट स्टार्टेड करेंगे। उसके बाद से सेलेक्ट, यहाँ पे हमको क्या करना है, सेलेक्ट इनपुट मेथड हो गया। अब इसको सिंपली कट कर देंगे। उसके बाद से हमारा कीबोर्ड जो है ओके हो चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे अ लिखा हुआ था वहाँ पे कुछ दूसरा लैंग्वेज लिखा गया है। ठीक है दोस्तों, तो इसको चेंज करना होगा हिंदी में। इसके लिए आपको वहाँ क्लिक करेंगे, उसके बाद से यहाँ से हिंदी सेलेक्ट कर लेंगे, हिंदी सेलेक्ट करके ओके कर लेंगे। यहाँ पे आप, आपको तीन ऑप्शन दिखेगा। तीन ऑप्शन में पहला है कि लिखे, यानी इंग्लिश में लिखेंगे तो हिंदी में हो जाएगा, और दूसरा है ये पूरा कीबोर्ड जो है हिंदी में ही रहेगा। तो दोस्तों तीसरा है आप लिख के हाथ से अपना कर सकते हैं। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन बेटर है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद से आप यहाँ जो भी आप टाइप करेंगे वो आपका हिंदी में ही टाइप होगा। इंग्लिश कीबोर्ड रहेगा लेकिन हिंदी में टाइप होगा। तो यहाँ देख सकते हैं जैसे दिल्ली हम टाइप कर रहे हैं, दिल्ली टाइप किए तो हमारा दिल्ली लिख के आ गया। यहाँ पे ऊपर में आपको सजेशंस भी मिल जाते हैं, तो यहाँ से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और कुछ भी सर्च करना हो जो भी आपको यहाँ से आराम से हिंदी में सर्च कर सकते हैं।
तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा होगा। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको टाइम पे मिलती रहे। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए आप जुड़े रहें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।